Hello friends, मेरे चैनल में आपका स्वागत है आज हम स्वीटी बेकरी क्लासेज जा रहे हैं जिनका संचालन स्वीटी शुकला करती है और ये एगलेस केक बनाती हैं बहुत ही टेस्टी केक बनाती है तो हम ये देखना चाह रहे हैं कि एगलेस केक कैसे बनता है तो friends सबसे पहले हम यह देखते हैं कि eggless cake में क्या-क्या ingredients मिलाए जाते हैं तो base actually हमारा ready हो चुका है और base ठंडा है हमने इसका butter paper निकाला बिल्कुल हलके हाथों से हम इसको निकालेंगे दीरे-दीरे और उसके बाद हम इसको cut करेंगे केक ठंडा हो जाना चाहिए क्योंकि अगर ठंडा नहीं रहता न तो केक की cutting अच्छी नहीं होती है अब आप friends देख सकते हैं कि केक की cutting बहुत ही आसानी से हो रही है और क्रीम हम पहले बीट कर चुके है इसका वीडियो भी मैंने अपने यूट्यूब पे डाला हुए आपको देखना हो तो देख सकते हैं अब हम इसमें pineapple flavor का essence दालेंगे यह देखिए इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और क्रीम में मिला देंगे थोड़ा सा पानी स्प्रे करेंगे क्योंकि अभी गर्मी का समय है तो थोड़ा केक सूखना जाए इसलिए यह देखिए हम हमने friends फिर से क्रीम डाली उसको प अगें थर्ड लेयर अगें क्रीम वीडियो को स्किप करके बिल्कुल ना देखिए क्योंकि अगर अपने थोड़ा भी स्किप किया तो फिर आपको समझ में नहीं आएगा अब हम इसको थोड़ा रेस्ट देने के लिए फ्रिज में रख देंगे तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमने एग का कहीं उपयोग नहीं किया जो क्रीम लिया वो पूरी मिल्क से ही बनी होई है अगें थोड़ी से हमने क्रीम बीट करी और इसको शेप मिलाए फिर हमने जेल लिया इसमें हमने थोड़ा सा कलर मिलाया इसको मिक्स किया एक सिजर की सहायता से हमने एक पाइपिंग बैक रेड़ी किया और उसको इसमें फिल कर लिया अब ये ट्विंकल डस्ट आती है वो हमने थोड़ी सी स्प्रेड करी केक के उपर हलके हाथों से बहुत जादा नहीं हलके हलका और फिर ये जो हमने जेल रेड़ी किया तो वो चारो तरफ हलके हाथों से फैला लिया तो वीडियो में बिल्कुल लास्ट तक बने रही है क्योंकि फ्रेंड से बहुत ही अच्छा केक रेड़ी होगा और मेरी सबी भाई बंदू हों से गुजारिस है कि आप यहां पर ओर्डर दीजिए यहां का केक बहुत ही टेस्टी बनता है फिर इनको हलके हाथों से स्प्रेड करेंगे और फिर इस प्रकार हम डिजाइन बना लेंगे चुकि एनिवर्सरी का केक है सॉरी केक है तो फिर मेरी फ्रेंड ने कहा कि चलो मैं आपको थोड़ा सा नियो और डिफरेंट डिजाइन देती हूं तो थोड़ा हार्ट शेप का डिजाइन इन में यह कर दिया जब हम केक काटेंगे तो इसको हटा देंगे अगेन हमने क्रीम फिल करी पाइपिंग बैग में और इस पर छुटे छुटे डॉट बना लिए जिससे केक बहुत ही कूपसूरत दिखने वाला है और जिन्होंने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें और जैश्री राम झाल